Hey guys, welcome back to my YouTube channel Vedic Mathematics के इस सीरीज में आज हम लोग देखेंगे Multiplication with 9 सीरीज ठीक है? यानि 99, 999, 9999 या और ज्याद़ बड़ी नंबर से हम कैसे multiply करते हैं किसी भी नंबर को तो वो देखते हैं तो इसके अंदर first point हम लोग आज देखेंगे same digit के नंबर को same number of 9 से multiply करना ठीक है? तो ये technique जो है ये multiplication के लिए बहुत ही ज़्यादा help पूल है ये n digit वाले numbers को n number of 9 के साथ multiply करते हैं एक example देखिए 533 multiplied by 9 answer क्या होगा? 532 467 ये बहुत ही easy method है तो एक example देखिए मैं आप दिखाता हूँ suppose मुझे multiply करना है 567 into 999 को ठीक तो इस method के लिए step 1 इसे हम दो step में करेंगे step 1 step 1 में हम given number को one digit minus कर देंगे तो वो क्या होज़ेगा 566 ये हम लोग का क्या होगा? first visit होगा first part होगा answer का 566 मैं इसे यहाँ लिख रहा हूँ second में हम क्या करेंगे 999 से 566 को minus करेंगे 566 को minus करेंगे 567 को नहीं तो देखे 3 3 और ये कितना होगया? 4 तो ये answer होगया 433 ठीक? 433 अब अगर एक और example लो मैं एक और example लो कुछ भी ले लिजे 637 इसे मुझे multiply करना है 999 से तो देखे ये क्या हो जाएगा फर्स्ट स्टेप reduce one digit number of given number 636 ठीक? इसके बद फिर क्या है? सेकेंड स्टेप 999 से 636 को minus करेंगे तो 3 6 और ये 3 363 तो आप इसे calculator में भी check कर सकते हैं तो ये दो स्टेप में बनने वाला question है और इसके लिए मैंने आपको पहले ही बदाया था दो method subtraction के लिए एक BFF जो addition subtraction के लिए था और एक था all from 9 one from 10 तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो देखिए वो आपको help करेंगी इसमें और इसकी थोड़ी से practice के साथ आप किसी भी number को आप orally 9 के साथ 9 numbers के digit के साथ multiply कर सकते हैं next video में हम लोग देखेंगे next video में हम लोग देखेंगे कि कैसे हम 4 digit या 5 digit वाले 9 series को हम उतनी digit वाले number से कैसे multiply कर सकते हैं example के लिए अगर मुझे 4,655 को multiply करना है 9,999 से तो इसका वीडियो में आपको next में बताऊंगो तो stay tuned मेरे चैनल को like, share and subscribe करें अगर आपको पसंद आया हो तो thank you